नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पाम का एनालिसिस करेंगे। देखते इस पाम में क्या खासियत है। सबसे पहले अगर ध्यान जाता है तो इस पूरे पाम पर केवल एक शुक्र पर्वत ही उभरा हुआ है, बाकी के सब माउंट फ्लैट है। टोटल केवल एक शुक्र पर्वत उभरा हुआ है। अब इनका अंगूठा देखिए, हाथ के मुकाबले काफ़ी मजबूत और फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है, तो अपने कार्य में जिद्द से लगने वाले व्यक्तित्व होंगे ये, और अपनी बात अच्छी तरह से समझा भी पाते होंगे। यानी ये गुण इस पाम में बहुत अच्छा खासा इनमें है। अंगूठा काफ़ी सशक्त है, अच्छा व्यक्तित्व होगा इनका। अब गुरु की जो उंगली है वो शनि शनि की उंगली की तरफ थोड़ी सी बैंड हो रही है, तो व्यक्ति धार्मिक भी होता है। और इनके फर्स्ट फैलेंज जो है वो मध्यम से थोड़े से बड़े हैं, तो ये एनालिटिक पर्सनालिटी भी होगी। किसी चीज़ का ऑपरेशन करना हो यानी प्लस माइनस निकालना हो तो ऐसे व्यक्ति अच्छी तरह से निकाल पाते। दूसरा, जो छोटी उंगली है वो फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो ऐसे व्यक्ति कम्युनिकेशन, डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग और चीज़ों को संभाल कर रखना, ये सब अच्छे खासे गुण व्यक्ति में होते। प्लस ये उंगली, अंगूठा और ये उंगली अगर बड़ी है तो आम लोगों से ऐसे लोग सफल ज़्यादा होते हैं, यानी सफलता इनको मिलती है। अब ये पूरे पाम पर रेखाएं अच्छी है और माउंट इतने उभरे हुए नहीं है, तो ये क्या बताते हैं? व्यक्ति कभी भी ऐसा व्यक्ति एग्रेसिव होकर कोई काम नहीं करता, शांति से अपने जीवन में आगे बढ़ता है। ये इस तरह की मानसिकता है, क्योंकि इस पाम पर फेट लाइन अच्छी है तो इनको जीवन में तकलीफें नहीं आने वाली। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इस पाम पर है। पर व्यक्तित्व उभर कर कभी सामने नहीं आएगा, साइलेंट टाइप से रहने वाले व्यक्ति होते ये लोग। अब इनके बुध पर्वत की ओर जाते हैं। बुध पर्वत पर भी पर्वत सभी फ्लैट है, तो उसके बारे में डिस्कस करने का कोई आवश्यकता नहीं है। पर ये जो हृदय रेखा से लाइनें निकल रही है तो ये एक दया भाव भी दिखा रही है। ऐसे व्यक्तियों में सेवा भाव का भी एक अच्छा खासा स्वभाव रहता है। प्लस ये हृदय रेखा के पास से निकल रही है तो इनको टेक्नोलॉजी का भी हो सकता है अच्छा ज्ञान हो।
अब ये जो खड़ी रेखा है, इस पर्वत को अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग कर रही है। इतनी अच्छी खड़ी रेखा है, इस पर्वत को थोड़ी सी धार दे रही है। अब चलते हैं इनके सूर्य पर्वत पर, और ऐसे लोग बोलकर भी सामने वाले को सांत्वना दे सकते हैं। हीलिंग क्वालिटी होती है इनमें। अब इनका सूर्य पर्वत अच्छा खासा पार्ट लिया हुआ है, पर यहाँ से थोड़ा सा फोल्डेड है और उस पर कोई स्ट्रॉन्ग रेखा ऊपर नहीं जा रही है, नीचे रेखाएँ है। तो इस पार्ट में जीवन का जब ये पार्ट चालू होगा तो इनको यश भी मिलेगा और धन भी मिलेगा। ये होगी उम्र लगभग 28 के आसपास से या 32 के आसपास से। अब एक लाइन ऐसी थी जो अगर ये घुमाव इस तरह से लेती तो इनके जीवन में अच्छा खासा धन आता, पर इसने इस लाइन ने घुमाव यहाँ ले लिया, तो ये शुक्र वलय नहीं बना, ये शनि का और सूर्य का मिलन हो गया और ये दोनों एक दूसरे के शत्रु ग्रह है, तो ये इनको माइनस पॉइंट देंगे जीवन में। अब इनकी शनि पर्वत को भी देखे, काफी फ्लैट है, पर उस पर खड़ी रेखा जा रही है, तो ये बुढ़ापे तक इनको आर्थिक तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये प्लस पॉइंट हो सकता है। ये फ्लैट होने के कारण संघर्ष ज़्यादा करना पड़े जीवन में, चीज़ें आसानी से ना मिले, पर इनको आर्थिक दृष्टि से कंटिन्यू इनकम इनके पास शुरू रहेगी। अब चलते इनके गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत पर खड़ी लाइनें जा रही है, पर डार्क नहीं है, हल्की है। पर्वत को स्पेस तो अच्छा मिला हुआ है, पर उभरा हुआ नहीं है। तो परिवार में ये कभी रेपो नहीं बना पाते, यानी अपना स्थान उस तरह का मजबूत नहीं कर पाते, इस तरह का व्यक्तित्व उनका रहता है। पर खड़ी लाइन है तो ये कंटिन्यू प्रोग्रेस इनके जीवन में रहेगा, हल्की होने के बावजूद भी। अंदरूनी मंगल उभरा हुआ नहीं है तो शरीर में वो उस तरह की एनर्जी ऐसे लोगों में नहीं रहती। ये पफी है, ये ये पार्ट पफी है और नरम है, जिस तरह से फोटोग्राफ दिख रहा है, पफी और नरम है, तो ऐसे में शरीर में एनर्जी व्यक्ति के कम रहती है और दो चार लाइनें हैं तो कभी ना कभी चिंता का भाव इनके जीवन में रहेगा। अब चलते इनके बाहरी मंगल। बाहरी मंगल भी मध्यम है, तो ऐसे लोगों में जब संकट आता है तो लड़ने की कैपेसिटी थोड़ी सी कम होती है। ये लोग तुरंत थोड़े से वो हो जाते हैं, सहारा ढूँढने बैठते हैं। इस तरह की मानसिकता इनकी रहती है। अब इनका चंद्र पर्वत ने भी बहुत कम पार्ट लिया हुआ है, तो हो सकता है ये ज़्यादा बोलते हो, दस वाक्य बोलते हो, उसमें से मुश्किल से नौ वाक्य काम के नहीं होते होंगे और एक वाक्य ही काम का होता होगा। और ऐसे लोगों में जब चंद्र थोड़ा सा दबा हुआ होता है तो बोलने की जो पैमाना है वो ज़्यादा होता है। अब इनके हाथ पर अगर यहाँ से ओपन है ये मनी ट्रायंगल, तो इनके पास पैसे बचेंगे नहीं, पर इतना अच्छा मनी ट्रायंगल जीवन में इनकम के अच्छे स्रोत पैदा करेगा। इनकम इनके पास अच्छी रहेगी, चाहे वो बचे। यहाँ पे अगर ये जॉइंट होती होगी ये रेखा, तो इनके पास धन बचेगा भी, अच्छा खासा संग्रह भी करेंगे। पर यहाँ पे अगर ओपन होगा तो हो सकता है इनके पास धन आए पर बचत ना हो। और एक बुध रेखा भी है, ये बहुत प्लस पॉइंट है। इस तरह की रेखा अच्छा खासा, यानी ऐसे लोग बड़ा साम्राज्य भी क्रिएट कर सकते हैं, इनके हाथ के नीचे ज़्यादा लोग काम कर सकते हैं। इस तरह की ये बुध रेखा का प्रभाव होता है व्यक्ति के जीवन में। अगर ये व्यापार वाणिज्य में जाए तो अच्छा खासा बुध रेखा इनको सपोर्ट कर सकती है। इनके पाम में बुध रेखा आ गई किसी के हाथ में, ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है। अब चलते इनके शुक्र पर्वत। शुक्र पर्वत काफी उभरा हुआ, पूरे माउंट में केवल एक पर्वत ही है जो उभरा हुआ है, जो इनको धन देगा। पर गुरु दबा हुआ है तो ये माइनस पॉइंट है। इस इनके उपचार मैं इनको व्हाट्सएप पर दे दूंगा। अगर ये दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा जमता है तो व्यक्ति के जीवन में अच्छा खासा धन आ सकता है। पर ये ट्रैक्टर का टायर हो और एक साइकिल का टायर हो तो जीवन में उस तरह का धन नहीं आता जिस तरह के आदमी, इंसान के हाथ में होता है। और एक शुक्र रेखा भी है तो जीवन तो लग्जरी इनको अच्छी खासी जीवन में मिलेगी। तो ये प्लस पॉइंट है इनके पूरे पाम में। अगर कोई प्लस पॉइंट है तो ये, और बाकी की फेट लाइन धन रेखा। अब चलते इनके हृदय रेखा पर। हृदय रेखा गुरु से शुरू होकर कंप्लीट सीधी जा रही है और कव लिए हुए, तो ऐसे लोगों का स्वभाव काफ़ी उत्तम होता है और ये लोग भरोसे लायक इंसान होते हैं। ये कभी किसी का दस रुपया भी अपने पास रखते नहीं। इस तरह की मानसिकता जब गुरु से टच होकर लाइन चलती है। हाँ, इनमें थोड़े से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है, परिवार के प्रति एक्सपेक्टेशन इनकी ज़्यादा होती है, उस कारण से ये कभी-कभी दुखी रहते हैं, पर फिर भी ये आदर्श हृदय रेखा मैं मानता हूँ। अब सबसे बड़ी खासियत है इनकी माइंड लाइन पर, क्या बुद्धि होगी इन इंसान में। पूरी गुरु गुरु पर्वत के शुरुआती पार्ट से शुरू होकर पूरे चंद्र पर्वत के पास पहुँच रही है। इतनी बड़ी माइंड लाइन व्यक्ति को बहुत सारा बुद्धि कौशल्य देती है। अगर ये लोग बुद्धि अपना यूज करना चाहे, ये महिला का हाथ है, पुरुष का हाथ नहीं है, ये अगर व्यापार क्षेत्र में अगर एक्टिव हो जाए तो बहुत कुछ चमत्कार कर सकते हैं, क्योंकि इतनी बड़ी रेखा प्लस ये बुध रेखा, बहुत अच्छा काम इनके द्वारा हो सकता है। और इनको अगर कोई अच्छा गुरु जिसका हो, जिसके हाथ का ऐसा पार्टनर मिल जाए तो चार चाँद लग जाए, बहुत बड़ा साम्राज्य खड़ा हो सकता है। इतनी बुद्धिशाली ये व्यक्तित्व होगा, पाँच मिनट भी फालतू समय व्यतीत नहीं होगा और काफ़ी अपने ध्येय के पीछे लगने वाले इंसान होंगे। अभी उम्र छोटी है पर ये बहुत कुछ चमत्कार कर सकते हैं इनकी माइंड लाइन से और बुध रेखा से लग रहा है। पर इनको विस्तार करने के लिए कोई ना कोई ऐसा पार्टनर ढूंढना पड़ेगा जिसका गुरु फैला हुआ हो। अगर ये दो कॉम्बिनेशन ऐसे लोगों को मिल जाता है तो अच्छा खासा साम्राज्य ये लोग खड़ा कर सकते हैं। और ये माइंड लाइन इतनी सुंदर होकर डिफरेंस निकल रही है, यानी जीवन रेखा से काफ़ी दूर चल रही है। तो ये दिखा रही है कि ये जिद्दी व्यक्तित्व के होंगे और जिम्मेदारियाँ लेने वाले व्यक्तित्व होगा। जब माइंड लाइन जीवन रेखा से दूरी पर चलता है तो व्यक्ति जिम्मेदारियों से भागता नहीं, अपने बलबूते पर जिम्मेदारियाँ उठाता है, सामने से जिम्मेदारियाँ लेता है। ये सबसे बड़ी खासियत होती है। हाँ, पर वो जिद्दी जरूर होता है, किसी की सुनेगा नहीं, अपनी ही करेगा। इस तरह का मानसिकता इनकी होती है। अब इनकी जीवन रेखा भी काफ़ी सुंदर है। इतना सा पार्ट संघर्ष में दिख रहा है। ये लगभग उम्र तीस से बत्तीस तक का पार्ट इनके जीवन में संघर्षमय जाएगा, पर उसके बाद इनकी जीवन रेखा या पैंतीस तक का पार्ट समझ लो, उसके बाद इनकी जीवन रेखा अच्छी खासी स्मूथली शुक्र पर्वत को घेरते हुए कंप्लीट आगे बढ़ रही है। तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, बहुत अच्छी जीवन रेखा है, पर ये इतना पीरियड इनका काफ़ी संघर्षमय रहेगा, हद से ज़्यादा। जब जीवन रेखा इस तरह का इस तरह की किसी के जीवन में होती है तो वो पार्ट काफ़ी संघर्षमय रहता है, पर जैसे ही जीवन रेखा सुंदर बनती है और आगे बढ़ती है तो जीवन काफ़ी सरल हो जाता है। और इसी पर एक बढ़िया सी प्रोग्रेस लाइन ऊपर जा रही है। इस समय जीवन के इस पड़ाव पर लगभग छत्तीस सैंतीस में इनको बहुत बड़ी कोई सफलता इनके जीवन में हाथ में आएगी और इनके जीवन की गाड़ी बहुत स्पीड में आगे बढ़ेगी। और उसके बाद भी इनकी जीवन रेखा एकदम स्मूथ है और छोटे-मोटे ऑफशूट है और यहाँ ट्रायंगल है, तो ये ज़मीन का सुख देगी। और ये एक बड़ा सा फेट लाइन और निकल रहा है, इसका बाद में विश्लेषण करेंगे। और जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ चल रही है, तो इनको मेरे हिसाब से जीवन में केवल बत्तीस या छत्तीस तक का पीरियड संघर्ष में रहेगा, उसके बाद अच्छा खासा इनको प्रोग्रेस जीवन में मिलती दिख रही है और बिना झंझटमारी से इनका जीवन आगे बढ़ेगा। अब चलते हैं इनकी फेट लाइन पर। जब किसी व्यक्ति के हाथ में, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, डबल फेट लाइन हो तो व्यक्ति करोड़पति तो बनता ही है। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है, इनके पाम पर डबल फेट लाइन है तो ये द जीवन में करोड़ोपति या करोड़पति तो ये, ये लोग बनते ही है। जिसके भी पाम पर डबल फेट लाइन है तो ये सौभाग्य व्यक्ति को मिलता ही है। अब ये एक फेट लाइन इनकी इस तरह से चली, यानी ये मल्टीपल इनकम वाले व्यक्ति होंगे और एक फेट लाइन इस तरह से चल रही है और ये चल रही है। अब जीवन के 36 साल तक कुछ एक इनकम होगी इनकी, और यहाँ से 35-36 से इनका और एक व्यवसाय चालू होगा, पर वो स्ट्रांग बनेगा लगभग 42 43 से। ये पार्ट थोड़ा सा संघर्ष में इस बिजनेस में रहेगा। और ये जो फेट लाइन है ये भी स्ट्रांग बढ़ रही है लगभग अड़तीस उनचालीस से ही।
ये इतना जीवन का पार्ट जो चाहेंगे उस लेवल का धन इनके पास प्राप्त नहीं होगा, पर इनकी गाड़ी की रफ्तार 38 39 से लेके और इस 38 से अच्छी खासी जीवन की गाड़ी स्ट्रॉन्ग गति से आगे बढ़ेगी। और एक समय तो इनके पास तीन तीन जगह से पैसे आते होंगे तीन तीन व्यवसाय होंगे। बस मेरा इनसे एक ही निवेदन है, इनको जल्दी से जल्दी बिजनेस के अंदर आना चाहिए और कोई गुरु जिसका मजबूत हो, पाम देखकर पार्टनरशिप करे, जिसका गुरु मजबूत है, अगर उनसे हाथ मिला लिया तो अच्छा खासा व्यापार का विस्तार होगा, अच्छा खासा बड़ा व्यापार इनके द्वारा क्रिएट होगा। ये महिला होकर भी मैं ये बात बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत अच्छी फेट लाइन है, पर इनको पर्वत का साथ नहीं है, इसके लिए मैंने ये चीज़ बताई। और इनकी स्ट्रांग भी हो रही है यहाँ से फेट लाइन, और इस पीरियड में भी ऐसी कोई तकलीफ मुझे ज़्यादा दिख नहीं रही है, केवल एक राहु रेखा ने बहुत स्ट्रांगली काटा है, तो उम्र एक फेट लाइन में उम्र लगभग 27 के आसपास इनको तकलीफ आएगी, कुछ ना कुछ आर्थिक कष्ट उठाना पड़ेगा। और एक जो बिजनेस होगा उम्र 34 या 33 हाफ के आसपास इनको कुछ कष्ट उठाना पड़ेगा आर्थिक। बाकी उनको जीवन में ऐसा कोई ज़्यादा कष्ट दिख नहीं रहा है। छोटी मोटी रेखाएं काट रही है तो हर एक के जीवन में कभी ना कभी थोड़ा कुछ नुकसान होता ही है, उसको छोड़कर इनका जीवन काफ़ी उत्तम दिख रहा है। तो मोरल ऑफ द स्टोरी अगर कहे तो ये पाम में रेखाएं काफ़ी उत्तम है, पर ग्रहों का उभार नहीं होने के कारण विस्तार करना होगा इनको कोई चीज़ का, तो इनको किसी न किसी का सहारा लेना पड़ेगा और जिसका माउंट अच्छे होंगे उनका अगर इनको सहारा मिल गया तो ये चमत्कार जीवन में कर सकते हैं। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों का जवाब इनको मिल गया होगा और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।